आज हमने एक इम्पोर्टेंट एट्मोस्फेरिक प्रेशर का एक एक्सपरिमेंट करना है और इस एक्सपरिमेंट का नाम है कैन क्रेश एक्सपरिमेंट तो आज हमारे एक्सपरिमेंट का मक्सद यह है कि हमने एट्मोस्फेरिक प्रेशर से कैन को क्रेश करना है तो उसके एक एक बंसन बर्नर है और यह हमारे पास एक कैन है जिसको हमने क्रेश करना है और इसके अंदर जो है वो वाटर है और यह हमारे पास जो है वो कोल्ड वाट जीरौ डिग्री के उपर तो अब यह देखें कि सबसे बेले में क्या करते हैं कि इसके अंदर जो वाटर है उसको हम बॉइल करते हैं हमें कैसे पता लेगा कि वाटर जो है वो बॉयल हो गए यहां से जो है वो धुआ निकलना शुरू हो जाएगा तो देखे मैं इसको जो है वो इस बर्नर के ओपर रख रहा हूं ताकि इसके अंदर जो वाटर है वो बॉयल हो जाए अजय देखें यह पानी वो उसके वैपर बन गए और यह देखें किस तरह जो है वो अड्मोस्फेरिक प्रैशर से चैन जो है वो प्रश होगी अब हमने आपको यह पताना है किस तरह कैन जो है वो प्रश हो जाता है तो यह देखें कि यह हमारे पास एक कैन है जिसमें हमारे पास एक वाटर था जब हम इस कैन को हीट अब करेंगे तो इसके अंदर जो वाटर होगा वो बोयल होना शुरू हो जाएगा जब वोईल हो जाएगा तो वाटर के वैपर्स बनना शुरू हो जाएगे और वो वैपर्स आपको बाहर जाते हुए रहसर आएगे जैसा कि मैंने भी आपको दिखाया था तो फिर हम क्या करते हैं कि इस कैन को हम ठंटे पानी के अंदर डाल देते हैं तो जब हम ठंटे पानी के अंदर हम इसको हम डाल देते हैं तो यह जो वैपर्स होते हैं अब वो वो बाहर नहीं निकल सकते क्योंकि यहां पे वाटर मुझूद है और यह जो वाटर वैपर होंगे यह उस ठंटे पानी की वज़ए से कंडेंस होना शुरू हो जाएंगे जब यह कंडेंस होंगे तो यह दुबारा वाटर बन जाएंगे तो हमारे पास जो वैपर्स होंगे इसके अंदर वो कम हो जाएंगे जिसकी वज़ा से कैन के अंदर का जो प्रेशर है वो कम हो जाएगा अब बाइर प्रेशर जो है वो ज्यादा था अंदर प्रेशर कम है तो प्रेशर डिफरेंस की वज़ा से कैन की सर्फिस के ओपर perpendicular force लगीगी हर तरफ से तो हमारी जो कैन थी, जो हमारी कैन होगी वो क्या हो जाएगी, squeeze हो जाएगी तो यह बिसी किली किस की वज़े से होता है यह होता है, pressure difference की वज़े से तो इससे आप कैन तो क्या बड़े-बड़े drum को जो है, वो squeeze कर सकते हैं प्रेशर डिफरेंस की वज़े से बड़े-बड़े कैन भी इसी से crush हो सकते हैं बस यह necessary conditions इसके लिए जरूरी है कि अंदर प्रेशर को आपने कम करना है तो अगर आपको हमारी वीडियो पसांद आई तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए हमारी वीडियो को लाइक और शेर भी कीजिए और गंटी के बटन को भी आन कर लीजिए ताके आपको नए वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहे